हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका Hi Tech Bharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए video स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों इस video में हम जानेंगे कि आप कैसे Motion Ninja एप्लीकेशन के अंदर video एडिटिंग कैसे कर सकते हैं, जहां पर अगर आप इस video को लास्ट तक देख लेते हो और अच्छे से देखते हो तो आपको एडिटिंग के बेसिक्स समझ में आ जाएंगे। और इस एप्लीकेशन की जो एक एडिटिंग की एक आइडिया है जिससे आप जो है एक थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे ना तो आपको जो है अच्छे से एडिटिंग करना जो इसका एप्लीकेशन के अंदर आ जाएगा। तो दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं video. तो सबसे पहले तो आपको Motion Ninja एप्लीकेशन जो है ओपन कर लेना है। एप्लीकेशन ओपन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस चला आएगा, जहां पर न्यू प्रोजेक्ट पर टैप करके आप यहां से जो है वीडियोस ऐड कर सकते हैं। जहां पर मैं अभी एक दो तीन चार जितने video सेलेक्ट करना चाहूँ उतना सेलेक्ट करके फिर यहां पर मैं जो है ऐड पर टैप करूँगा। जहां पर यहां पर से आपको जो है वीडियोज़ मिलेगा, यहाँ से आपको फ़ोटोज़ मिलेगा और यहाँ से आपको फ़ोटोज़ वीडियोज़ दोनों एक साथ मिलेगा। ठीक है, तो अभी मैं जो है फ़ोटो video दोनों एक साथ मिल रहा है मुझे, तो यहाँ पर ऐड पर टैप करता हूँ और यहाँ पर मेरी जो video है वो ऐड हो चुकी है। अब यहाँ पर मुझे अगर और video ऐड करना है और फ़ोटो ऐड करना है तो यहाँ पर आपको प्लस का ऑप्शन दिख रहा है। ओके, तो ये जो प्लस का ऑप्शन, ये वाला ये वाला प्लस का ऑप्शन दिख रहा है, उसके ऊपर टैप कर देना है। वेट अ सेकेंड, इधर इसके ऊपर प्लस के ऊपर टैप कर देना है और वहाँ से आप जो है video या फ़ोटो वापस से जो है जो ऐड करना है वो ऐड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आप जो है अगर अपनी video को ऐड कर लिए और अपनी video को ऐड करने के बाद आपका जो सीरीज़ है, जो ऑर्डर है आपके video का, वो उल्टा पुल्टा है थोड़ा, तो यहाँ पर आप जो है उसे एडजस्ट कर सकते हैं। कैसे, समझो मुझे इस video को इस video के आगे लेके आना है, तो यहाँ पर मैं इस video को लॉन्ग प्रेस करूँगा और लॉन्ग प्रेस करके कुछ इस तरीके से इधर खींच लूँगा, तो ये जो video है इस video के आगे आ गया। तो इस तरीके से जो है आप एडजस्ट भी कर सकते हैं उसका जो ऑर्डर है। और इतने होने के बाद फिर यहाँ पर हम सीखते हैं कि video एडिटिंग में सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि video को ट्रिम और स्प्लिट करना, video में से अनवांटेड पार्ट रिमूव करना। तो हम रिमूव रिमूव करते हैं कैसे ट्रिम और स्प्लिट से, जहाँ पर आम, आपको ट्रिम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप स्प्लिट से जो है कर सकते हैं। ये जो आप कैंची देख रहे हो, ये कैंची से जो है आप अनवांटेड पार्ट रिमूव कर सकते हैं video में से। कैसे, समझो हम, हमारे video में ना यहाँ पर ये जो है शुरुआत का जो पार्ट है वो हमें नहीं चाहिए। ठीक है, इतना पार्ट जो है कैसा हो गया कि उसके अंदर हमने टेक वन टेक टू किया है, तो इतने पार्ट को हम हमें रिमूव करना है। तो क्या कर सकते हैं हम, ये जो कैंची दिख रहा है उसके ऊपर टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पर ये जो पार्ट है अलग हो जाएगा और ये पार्ट जो है अलग हो जाएगा। हम क्या करेंगे फिर इस पार्ट के ऊपर टैप करेंगे और इसे पार्ट के ऊपर टैप करके इसे डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पर डाउन साइड में आपको डिलीट का ऑप्शन दिख रहा है। ओके, ये डिलीट के ऑप्शन पर टैप करके ये डिलीट कर सकते हैं। अनवांटेड पार्ट रिमूव कर दिया। अब यहाँ पर समझो हमारी video के अनवांटेड पार्ट जो है बीच में है, video के बीच में अनवांटेड पार्ट है, तो हम क्या करेंगे video के पर टैप करेंगे। Video के ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पर हम कैंची पर टैप करेंगे, फिर यहाँ पर हम कैंची पर टैप करेंगे। ये जो बीच का पार्ट था वो एक सेपरेट क्लिप बन गया। अब उसके ऊपर एक बार टैप करेंगे, टैप करने के बाद यहाँ से आप जो है डिलीट करके उसे रिमूव कर सकते हैं। इतना सीख गए।
वेट अ सेकेंड, इतना सीख गए जहाँ पर हमने जो है video में से अनवांटेड पार्ट कैसे रिमूव किया आपने देखा। अभी यहाँ पर एडिटिंग में और भी चीज़ें आती है, मैं आपको बताता हूँ। जहाँ पर आप अपनी वीडियोस में video लेयर कैसे ऐड कर सकते हैं इस एप्लीकेशन के अंदर, वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आप बहुत सारी वीडियोस देखते होंगे, वो वीडियोस में यहाँ पर एक video होता है और यहाँ पर एक video होता है पॉप करके आता है टप करके, जहाँ पर वो जो video लेयर है आप इस एप्लीकेशन के अंदर कैसे डाल सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। तो समझो इस हाँ इस video के अंदर मैं ना अभी लेयर video डाल के दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको मिक्सर का ऑप्शन दिख रहा है, ओके, कहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर मिक्सर का ऑप्शन दिख रहा है, उसके ऊपर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ से आप जो है video फ़ोटो, यहाँ पर एक फ़ोटो और एक video सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। ऐड पर टैप किया तो यहाँ से एक video ऐड, यहाँ से एक video ऐड होगा और एक फ़ोटो ऐड होगा, ठीक है। तो ये दोनों हमने ऐड कर लिया। जहाँ पर इसको जो है आप यहाँ से इसे एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको इसका अनगिनत टूल्स जो है मिल जाता है, जहाँ पर क्रोमा की का ऑप्शन भी इसमें आपको देखने मिलता है। यहाँ पर आपको क्रोमा की का ऑप्शन दिख रहा है, वहाँ पर आपको फटाफट दिखा देता हूँ। यहाँ पर क्रोमा की के ऊपर टैप करके ये जो गोल दिख रहा है, गोल चक्र है, यहाँ पर इसके ऊपर टैप करना है और इसे ग्रीन कलर पे लेके जाना है। आपका जो ग्रीन बैकग्राउंड है वो रिमूव हो जाएगा। ओके, इतना आपको समझे। यहाँ पर इसे डिलीट कर देते हैं। यहाँ पर आप जो है लेयर video भी ऐड कर सकते हैं। लेयर video ऐड करने के बाद यहाँ पर हम जो है और क्या कर सकते हैं, और यहाँ पर हम टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। जहाँ पर video एडिटिंग के टाइम आपको जो है video ऐड किया, video को बाद में अनवांटेड पार्ट रिमूव किया, उसके बाद फिर हम जो है क्या करेंगे, इसके अंदर जो है टेक्स्ट ऐड करने के लिए। टेक्स्ट ऐड कैसे करते हैं, टेक्स्ट ऐड करने के लिए यहाँ पर आपको किसी video में टैप नहीं करना है, मतलब आपको कहीं भी स्क्रीन पर इधर उधर टैप कर लीजिए। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको टेक्स्ट का ऑप्शन दिखेगा, टेक्स्ट के ऑप्शन पर टैप करना है और वहाँ से आप जो है टेक्स्ट लिख दीजिए। टेक्स्ट लिखते हैं वेलकम, ठीक है। तो यहाँ पर हमने welcome लिखा। वेट अ सेकेंड, यहाँ पर अगर आपको समझो आपने जो है टेक्स्ट बराबर से नहीं लिखा तो आप यहाँ से कंटेंट पे टैप करें और वापस से उसको जो है थोड़ा सा चेंजेस कर सकते हैं और यहाँ पर आपको टिक, यहाँ पर आपको फिर यहाँ पर आपका जो टेक्स्ट है वो आ जाएगा। जहाँ पर टेक्स्ट में जो है आप चेंजेस लाना चाहते हैं कुछ, यहाँ पर आपको कुछ उसमें जो है एडिटिंग वगैरह करना है अपने टेक्स्ट में, तो यहाँ पर आप जो है इसके एनिमेशन वगैरह भी ऐड कर सकते हैं अपने टेक्स्ट में। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये सॉरी ये टेक्स्ट एनिमेशन नहीं है, ये आपका वो है टेक्स्ट के अंदर क्या बोलते हैं, फॉन्ट, फॉन्ट टेक्स्ट के अंदर आप जो फॉन्ट डालते हैं ना, ये जो अलग अलग फॉन्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। बहुत सारे फॉन्ट आप यहाँ पर को आपको देखने मिलते हैं। जहाँ पर यहाँ पर मेरा जो है सी एल ज़ीरो फोर है, आपको ये सब इंटरनेट से डाउनलोड करना होगा, ठीक है। आपका इंटरनेट, इंटरनेट कनेक्शन ऑन रहना चाहिए अगर आपको ये, ये सब जो फॉन्ट चाहिए। उसके बाद फिर यहाँ पर आप जो क्लिक करेंगे कलर पर, कलर पर टैप करने के बाद यहाँ से आप जो है अपने फॉन्ट का जो अपने टेक्स्ट का जो कलर है वो चेंज कर सकते हैं। येलो कलर कर दिया। यहाँ से आप जो है ग्रेडियंट डाल सकते हैं कलर अपना। यहाँ से आप जो है बॉर्डर लगा सकते हैं, बॉर्डर पर टैप करते हैं और यहाँ पर ब्लैक पर टैप करते हैं तो ये जो बॉर्डर है आपका टेक्स्ट का वो आ चुका है, ठीक है। मैं आपको यहाँ से इसको जो है आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आप जो है टेक्स्ट का बॉर्डर जो है ऊपर नीचे बॉर्डर जो है बड़ा और घटा सकते हैं, ठीक है। इतना होने के बाद फिर यहाँ पर आपको शेडो का ऑप्शन दिख जाता है। अगर आपको अपने टेक्स्ट में शेडो डालना है तो आप शेडो भी ऐड कर सकते हैं। जहाँ पर शेडो का जो एंगल है उससे आपको बदलना होगा तो वो भी आप ये बदल सकते हैं इस ऑप्शन से, ठीक है। यहाँ पर हम जो है ये जो शेडो है हटा देते हैं। अब बैकग्राउंड डालना है आपको अपने टेक्स्ट में तो बैकग्राउंड भी आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। इतना समझ गया। यदि यहाँ पर फिर हम जो है बेसिक्स के इसमें तो हम नहीं जाएंगे, एनिमेशन में आप देख सकते हैं अपने टेक्स्ट को जो है आप एनिमेट भी कर सकते हैं इजीली, जैसा आपको चाहिए उस तरीके से। जहाँ पर यहाँ पर हम जो है दो एनिमेशन डालते हैं, फेड इन फेड आउट, यहाँ पर फेड इन और यहाँ पर फेड आउट एनिमेशन हम ऐड कर लेंगे। जहाँ पर इन एंड आउट एनिमेशन मतलब इनका मतलब video के स्टार्ट में, आउट का मतलब video के आखिर में, ठीक है। Fade in fade out animation हमने ऐड कर लिया, यहाँ पर टेक्स्ट ऐड हो गया। अब हमारा टेक्स्ट ऐड होने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर जो है बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करेंगे। बैकग्राउंड म्यूजिक कैसे ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर आपको डाउन साइड में ना ऑडियो का ऑप्शन दिखाई देगा, लेफ्ट टू राइट इसे अगर स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको डाउन साइड में बैकग्राउंड ऑडियो का ऑप्शन दिखाई देगा, उसके ऊपर आपको टैप करना है। वहाँ पर टैप करने के बाद यहाँ से आप जो है म्यूज़िक अपने video में डाल सकते हैं। जहाँ पर यहाँ पर आप लोकल पर टैप करोगे तो लोकल से आप जो है लोकल से आप जो है अपने video में ये जो साउंड है डाल सकते हैं। जब आप प्लस पर टैप करेंगे तो video जो है तो ऑडियो जो है आपके video में आ जाएगा, आपके एडिटेड video में आ जाएगा। जहाँ पर यहाँ पर अगर आप कोई सुनना चाहते हैं तो इसके ऊपर टैप करें तो ये जो है प्ले होने लगेगा। प्लस पर टैप करके इसको ऐड कर लेते हैं और यहाँ पर हमारा जो साउंड है वो ऐड हो चुका है, ठीक है। अब बैक पर आते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं साउंड जो है बहुत आगे तक चला गया। तो हम साउंड को क्या करेंगे, कट करेंगे। साउंड को कैसे कट कर सकते हैं, सेम जैसे आप video कट करते हैं वैसे ही आप जो है साउंड को भी कट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कैंची का ऑप्शन दिखता है, उसके ऊपर एक बार टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक डिलीट का ऑप्शन दिखेगा। खाली आपका जो ये म्यूज़िक है ना जो आपका बाहर जा रहा है उसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद डिलीट पर टैप करेंगे और ये जो डिलीट हो चुका है और हमारे जो video लास्ट में चल रहा है वहाँ तक हमारा जो सेट हो गया। अब आपको म्यूज़िक को जो है ना टैप करना है और टैप करके अगर समझो आप वॉइस ओवर दे रहे हैं अपनी video में तो आप अपनी म्यूज़िक का जो वॉल्यूम है ना वो कम कर दीजिएगा। जहाँ पर यहाँ पर आपको म्यूज़िक का अगर वॉल्यूम कम करना है तो म्यूज़िक के ऊपर टैप करने के बाद एडिट पर टैप करना है। एडिट पर टैप करने के बाद यहाँ से आप जो है म्यूज़िक का वॉल्यूम जो है कम कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से हम जो है म्यूज़िक का वॉल्यूम कम कर देते हैं और म्यूज़िक का वॉल्यूम कम करने के बाद इस तरीके से हमारा जो video शीडियो है सब रेडी है। और यहाँ पर हमने जो है क्या किया, सबसे पहले तो video ऐड करना सीखा, फिर हमने टेक्स्ट ऐड किया। टेक्स्ट ऐड करने के बाद फिर हमने क्या किया, हमने जो है म्यूज़िक ऐड किया, बैकग्राउंड म्यूज़िक ऐड किया और video लेयर ऐड करना भी हमने इस video में सीखा। साथ ही साथ क्रोमा की का भी मैंने आपको थोड़ा बहुत आइडिया आपको दे दिया। अब इस एप्लीकेशन के अंदर सारा का सारा एडिटिंग प्रोसेस जो कैसे करते हैं वो मैंने आपको बता दिया। अब बेसिक्स मतलब बेसिक एक आइडिया दे दिया। अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको और अच्छे से इसमें आ जाएगा।
जहाँ पर अब लास्टली आखिर में बात करते हैं कि इस इस एप्लीकेशन के अंदर जो भी video हम जो है बनाते हैं, एडिट करते हैं, उसे हम गैलरी में कैसे सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट पर टैप करना है और एक्सपोर्ट पर टैप करने के बाद यहाँ से आपको सेवन ट्वेंटी का रेजोल्यूशन, थर्टी का फ्रेम रेट और यहाँ पर ये जो है ऐसे के ऐसे रखकर यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट पर टैप करके इस video को अपनी video गैलरी में सेव कर सकते हो। तो इस तरीके से आप अपनी video को जो है एडिट कर सकते हैं Motion ninja एप्लीकेशन के अंदर। Video अच्छी लगी तो video को ज़रूर से ज़रूर लाइक करेगा, नहीं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। तो यहाँ पर ये जो है एक्सपोर्ट हो रहा है और एक्सपोर्ट होने के बाद हम video फिनिश कर देंगे और ये हंड्रेड हो चुका है। गैलरी में जाके आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो देख सकते हैं हमारी जो video है वो बन चुकी है।